हेलो दोस्तो, वेलकम टो यूपी पार्ट साला, मैं विवेक आप सभी का स्वागत करता हूँ मैथ के इस लेक्चर में, जैसे कि आप सभी को पता है है, हम बी टी सी, डी एलेट फोर सेमस्टर के मैथ पढ़ रहे हैं, जिसमें हम एक चैप्टर फिनिस कर चुके हैं आपका, ठ चैप्टर का नाम है आपके, बर्ग, बर्गमूल, घन, घनमूल की अबधार्णा, ठीक है, चैप्टर को सुरु करने से पहले मैं आप से एक बात बताना जाना चाहता हूँ, कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सकाइब नहीं किया है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, बहाँ पे जाके जुड़ सकते हैं, ठीक है, और हम पहला चैप्टर फिनिस कर चुके हैं, I think आपको सभी को पहला चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा, कोसंस भी आपको अच्छे लगे होंगे, अगर फिर भी आपको कोई ड कर लेते हैं, बर्ग, बर्गमूल, घन, घनमूल के अबदार्ना, ठीक है, तो आज जो हम पढ़ेंगे, आज हम पढ़ेंगे बर्ग और बर्गमूल का कोंसेप्ट, क्या होता है, किस तरीके से हम किसी संक्या का बर्ग निकालते हैं, किसी संक्या का बर्गमूल निकालते हैं और क्या क्या concept है किस किस तरीके की questions आपके आग्जाम में बन सकते हैं उन सभी के बारे में discuss करेंगे वीडियो को last तक देखें क्योंकि कुछ बच्चे ऐसो होते हैं 2-4 मिनिट देखते हैं इसक्रिप्स करके लिकल जाते हैं तो वीडियो को last तक जरूर देखें क्योंकि last तक नहीं देखोगे तो कुछ concept ऐसे रहते हैं जो आपके छूट जाते हैं और आप questions नहीं बना पाते हैं ठीक है? तो चलिए शुरू करते हैं जैसे कि मैं बर्ग की बात करूँ बर्ग किसे कहते हैं? पहले मैं definition की बात करता हूँ बर्ग ठीक है? यदि मैं इसके definition की बात करूँ तो definition क्या बनेगी? definition ये बनेगी कि जब किसी संक्या की घात जब किसी संक्या की घात दो हो तो वह संक्या तो वह संक्या का क्या कलाता है? बर्ग क्या कलाता है ठीक है जैसे मैंने definition लेखी जब किसी संख्या की घात दो हो ठीक है जब किसी संख्या की घात दो हो तो उसे उस संख्या का संख्या का बर्ग कहते हैं ठीक है जब किसी संख्या की घात दो हो तो उसे उस संख्या का क्या कहते हैं बर्ग कहते हैं कैसे एक्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ जैसे मैंने कोई भी संख्या ले लिए आप कोई भी संख्या ले सकते हैं जैसे मैंने ले लिए पांच 5 की घहत मैंने क्या करती 2 ठीक है तो हमने रेफिनेशन में क्या बोला कि जब किसी संक्या की घहत 2 हो तो उसे संक्या का क्या रहते है बर्ग रहते है तो ये क्या है ये 5 का क्या है बर्ग है इसको हम क्या बोलंगे 5 का बर्ग ठीक है और इसकी value जो होगी वो क्या आएगी कितनी आएगी 25 ठीक है I think आपको समझ में आ रहा होगा और भी आपको यह संक्या ले सकते हैं जैसे मैंने ले लिए 7 इसकी घाद 2 करूँगा तो यह क्या होगा 7 का बर्ग होगा और 7 का बर्ग इसको क्या लिखेंगे हम 7 का बर्ग और इसकी value क्या होगी हमारी 14 ठीक है I think यह बात भी समझ में आ रही होगी कुछ नम्बर ले लो कोई मैंने ले लिया 11, 11 की घाद 2 लिखी तो इसको हम क्या लिखेंगे 11 की घाद 2 और यह क्या है 11 का बर्ग है इसको के लिखंगे 11 का बर्ग ठीक है इसकी value कितनी होगी इसकी value होगी 121 ठीक है I think इतनी बात आपको समझ में आई होगी अच्छे से चलिए आगे चले चलिए आगे चलते हैं अब बात कर लेते हैं हम बर्गमूल की बर्गमूल क्या होता है बर्गमूल बर्गमूल की बात करी जाए तो मैं इस तरीके से बोल सकता हूँ कि जब कोई संक्या किसी संक्या का बर्ग होती है जब कोई संक्या किसी संक्या का बर्ग होती है तो जिस संक्या का बर्ग होती है उसे हम क्या कहते हैं बर्गमूल कहते हैं पहले definition लिख लेजिए जब कोई संख्या किशी किशी संख्या का वर्ग होती है वर्ग होती है तब जब कोई संख्या किशी संख्या का वर्ग होती है तब तब वह जिस संख्या का जिस संख्या का वर्ग होती है वर्ग होती है उसे उस संख्या का उस संख्या का बर्गमूल उस संख्या का बर्गमूल कहते हैं ठीक है? जब कोई संख्या किसी संख्या का बर्ग होती है तब है जिस संख्या का बर्ग होती है उसे उस संख्या का कहते हैं बर्गमूल कहते हैं ठीक है? I think आपको समझ में आई होगी बात ठीक है कि बर्मूल क्या होता example से और भी आपको clear हो जाएगी चलिए मैं example की बात कर लेता हूँ अगर मैंने example की बात करी जैसे मैंने एक संख्या लिख दी क्या मैंने लिख दी 25 मैंने संख्या क्या लिख दी पच्चिस लिखती है, अब ये किस संख्या का बर्ग हो सकती है, ये किस संख्या का बर्ग है, ये पांच का बर्ग है, ठीक है, इसको हम के लिखंगे, पांच का बर्ग, ठीक है, इतनी बाद समझ में आ रही होगी, पच्चिस को हम के लिखंगे, पांच की घाद दो, घाद द बर्गमूल तो मैंने आपसे बताया कि जिस संक्या का बर्ग होती है कोई भी संक्या क्या है 25 है कि संक्या का बर्ग है यह पांच का बर्ग है तो जिस संक्या का बर्ग होती है वही उसका क्या होता बर्गमूल होता है इसका मतला इसका बर्गमूल क्या होगा पांच ठीक है 169 किसका बर्ग होता है ये बर्ग होता है आपका 13 का ठीक है 13 का बर्ग होता है और इसको हम क्या लिखेंगे 13 का बर्ग ठीक है ये लिख सकते हैं I think इतनी बार समझ में आ रही होगी अब मैंने आपसे बोला था कि कोई शंक्या किसी संक्या का बर्ग होती है तब वह है जिस संक 13 का वर्ग है 169, इसलिए इसका बर्गमूल क्या होगा? इसका जो बर्गमूल होगा, बर्गमूल क्या होगा? 13, ठीक है? यह definition आपकी, I think आपको बर्गमूल और बर्ग दोनों की definition अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है? फिर भी आपको कोई दिख्कत है, प्रोबलम है, तो आगे मैं अगर आप से बात करूँ कि किसी संक्या का अगर हमें बर्गमूल लिकालना हो तो हम और किस किस तरीके से बर्गमूल लिकाल सकते हैं ठीक है जैसे कि 25 को मैंने लिखा ठीक है 25 के बर्गमूल लिकालने के लिए हम क्या करते हैं हम क्या करते हैं 25 को क्या करते हैं करनी में लिखेंगे और इस करनी में लिखने के बाद इस करनी का मतलब क्य होता है यहाँ पे क्या पावर होती है 2 होती है पिछले chapter में मैंने बताई थी यदि आपने पिछले chapter नहीं पढ़ा है तो सबसेल को complete करें उसके बाद दूसर chapter देखी है तो यहाँ पे क्या होता 2 होता है अगर 2 नहीं लिखा होया है, तो 2 होता यहाँ पे, ठीक है, तो इसका मतलब होता है कि अगर करणी से value हमें वहार निकालनी है, तो पापर 2 है करने की, तो हम उसके क्या गरेंगे, दो 2 के जोड़े बनाएंगे, ठीक है, शेंख्याओ के, अगर यहाँ तीन होती घात इसकी करने तो हम 3-3 के पेर बनाते हैं, ठीक है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं, 5 गुणा 5, 25 को क्या लिख सकते हैं, 5 गुणा 5 लिख सकते हैं, और 5-5 का यह क्या हो गया, 2 का जोड़ा बना लिया हमने, तो 2 के जोड़े में से 1 हमारा क्या आता है, ठीक है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, तो 25 का जो बर्गमूल हुआ, वो कितना होगा हमारा, पांच होगा, ये भी तरीका आपका बर्गमूल ने लिकान लेका है, ठीक है, और देख लीजिए, जैसे मैंने, उड़णचास का बर्गमूल के लिए बोलू, मैं आपने चांगे, तो आप क्लणी में रखने के इबाद आप क्या करेंगे, तो इसके 7 into 7 लिख सकते हैं, ठीक है, 7 into 7 लिखाएंगे, तो इसका मतलब क्या है, कि इसका जो पेर बन जाएगा, सेवन का पेर बन गया तो बहर कितना आएगा सेवन आएगा तो इसका मतलब क्या उड़नचास का जो बर्बमूल होगा वो आपका क्या होगा सेवन होगा ठीक है आपको बात समझ में आ रही होगी चलिए एक और ले लिए अगर मैंने 196 की बात करी कि 196 का बर्बमूल लिका सकते हैं ठीक है अब इसके फैक्टर करेंगे अब इसको हम क्या लिख सकते हैं देखो इसको हम लिख सकते हैं दो गुणा दो गुणा साथ गुणा साथ ठीक है कैसे दो दुनी चार चार सकते 28 28 सकते कितने होते हैं 196 ठीक है तो देखो यहां पर दो का पेर बनेगा यहां पर मुदा होगा ठीक है I think इतनी बात आपको समझ में आयोगी अच्छे से चलिए आगे चलते हैं जैसे कि मैंने आपसे बताया था कि बर्ग क्या होता है बर्ग क्या होता है किसी भी संक्या की घात 2 जैसे मैंने बोला की घात 2 तो इसको क्या घात 2 आख 2 घैसे मोल से किसी संक्या की संक्या का कर दे तो हमें के मिलता बर्ग मिल जाता अब ऐसी संक्या का इतनी बाद समझ में आ रही होगी ठीक यदि मैं आप से बात करूँ कि एक बर्ग है geometrically जो बर्ग होता है एक बर्ग है इसकी भी length क्या है 1 है और इसकी भी length क्या है 1 है उन सेंटिम्टर यह है, अगर मैं इसके area की बात करूं, चेतरपल की बात करूं, इसके चेतरपल कीतना होगा, cेतरपल कीतना होगा, तो आप बोलेंगे कि इसका चेतरपल जो होगा, वो length, लम्बाई गुणा चोड़ाई होता length into breath होता ठीक है तो length इसकी कितनी है 1 और breath कितनी है इसकी 1 तो कितना जाइखा 1 cm 1200 स्कॉर ठीक है तो इसका मतलब बर्ग का मतलब होता है 1 की multiply 1 से उसी number की उसी से multiply करें तो हमें क्या मिलता बर्ग मिलता जैसे मैंने यहाँ पर लिखा था और यहाँ पर देखो अगर बर्ग का एरिया लिखा लेंगे तो लंबाई बुना चोड़ाई करेंगे ठीक है अब बर्ग की चारो साइड़े क्या होती है यह भी बरावर होती है यह भी एक होका यह भी एक होका सारी साइड़े क्या होती है बरग की बरावर होती है, इतनी बात आपको समझ में आ रहे होगी, यह मैंने आपको क्यों बता है, क्योंकि इसका यूज है, जो मैं आपको questions कराने वाला हूँ, उसमें इसका यूज है, तो इतनी बात समझ में नहीं है, अगर हमें 1 cm के 1 cm के साइड वाले बरग का अगर छेतर पर निकालना हो, तो कितना आता है, वो 1 cm इसको आ रहाता है, ठीक है, इतनी बार समझ में आ रही होगी, चलिए, इसको मिटा देता हूँ, जैसे कि पहला example है आपका, पहला example है, कि question number 1 बोल सकते हैं, question number 1 बोल सकते हैं, या example number 1 बोल सकते हैं, यह कह रहां कि 3 cm, 3 cm, भुजा वाले, भुजा वाले, बर्ग में, बर्ग में, एक सेंटी मेटर, एक सेंटी मेटर स्कॉर, चेतरफल वाले, चेतरफल वाले, बर्गो की संख्या, बताईए, ठीक हैं, question में आपको क्या दिया है, question में आपको दिया है, कि 3 cm, भुजा वाले, बर्ग में, एक सेंटी मेटर स्कॉर चेतरफल वाले बर्गो की संख्या बताईए, एक सेंटी मेटर स्कॉर वाले बर्गो की हमें संख्या बतानी है, तो सबसे पहले हम क्या गरेंगे, इस ट्रैक को questions अगर आपको आता है, तो सबसे पहले आप क्या गरेंगे, सबसे पहले आप क्या गरेंगे, 3 cm हुजा कर एक क्या बनाएंगे, यह मैंने कोई बर्ग मना लिया, जिसकी पृति एक side कितनी है, 3 cm, 3 cm, 3 cm, 3 cm, ठीक है, अब हमें क् करना कि एक सेंटिमेटर इसका छेत्रफल वाले बर्गों की संक्या बतानी है तो हम क्या करेंगे इसको एक एक सेंटिमेटर के क्या करेंगे एक एक सेंटिमेटर के बर्गों में क्या करना पड़ेगा इसको डिवाइट करना पड़ेगा तो हम क्या करेंगे तीन इसके बरावर हिश्चे करेंगे ठीक है तीन इधर से बरावर हिश्चे करेंगे और तीन ही हम इधर से बराबर हिस्षे करेंगे ठीक है या इस तरीके से समझ सकते हैं आप कि मैंने एक एक सेंटीमीटर पर क्या करा पॉइंट लगा दिया फिर एक सेंटीमीटर पर मैंने क्या करा पॉइंट लगा दिया फिर एक सेंटिमेटर पर मैंने पॉइंट लगा दिया वैसे ही मैंने इधर क्या गरा एक सेंटिमेटर पर पॉइंट लगाया एक सेंटिमेटर पर पॉइंट लगाया और उन्हें क्या करा पॉइंटों को आपस में मिला दिया ठीक है तो अगर आपस में मिला दू तो मिज़े के मिलेगा ये भी एक सेंटिमीटर होगा ये भी एक सेंटिमीटर हो ये भी एक सेंटिमीटर हो ये भी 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 ये सब क्यों होगा एक सेंटिमीटर होगा ठीके अगर मैं इसके area की बात करूओ, जैसे मैंने बटाया था ये 1 cm है, ये 1 cm होगा बनाई इसको 1 cm है, तो इसका 6 cm कित Yah meal कितना होगा मैंने अभी लिकाल के दिखाया था कि 1 cm squared spectrum होगा इसका भी 1 cm squared 6 cm होगा इसी तरीके से इसका भी, इसका भी ठीक है सभी कब 1 cm square क्या होगा छेतरपल होगा अभी मैंने पहले इसी लिए बताया था लिकाल के कि आप confused नहों तो इसका भी 1 cm होगा इसका भी 1 cm होगा ठीक है अब हमसे बोला कि 1 cm square छेतरपल वाले बर्गो की संख्या बताने हैं बर्गो की संख्या हम गिल लेंगे कितने जाएगी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साफ, ताट, नौ तो 1 cm वाले 1 cm square वाले square 6 रफल वाले 6 रफल वाले बर्गो की संख्या होगी बर्गो की संख्या कितनी होगी 9 I think आपको समझ में आया होगा और अच्छे से समझ में आया होगा ठीक है, आपको क्या करना 1 cm का अगरा आपसे 1 cm square वाले बर्गो की संख्या पूच्या पूच्या गाएगा तो 1 cm के क्या करना कि लंबाई में भी ठीक में 1 cm इसका 6 तरफल वाले भर्गो भी शेंख्या बताने है शेंख्या खरना है मैंने क्या गरा एक 4 cm बुझा वाले 4 cm बुझा वाले भर्ग बना लिया इसकी पृतिएक मुझा क्या 4 cm है त्थिक ए आप 1 cm इसको आद शेत्रपल वाले बर्गों को शेंगे बतानी है तो मैं क्या गरूँगा एक एक सेंटिमेटर के पॉइंट लगाँगा ठीक है मैंने एक एक सेंटिमेटर पर पॉइंट लगा दिये चोड़ाई में भी उचाई में भी मैं इसके क्या गरूँगा एक एक सेंटिमेट से मिलाँगा इस point को, इस point से, इस point को इस point से ठीक है या तो आप एक एक centimeter के point लगाके आपस में मिला सकते हैं या आपसे बोले कि चार centimeter भुजर बाले बर्ब में एक centimeter उसका छेतरपल बाले बर्बोगी शेंक्या बताएगे तो आप क्या करेंगे उसके चार बरावर पार्ट कर लेंगे, चार इस तरीके से करेंगे, वो चार इस तरीके से करेंगे, बराबर पार्ट, और आपस में पॉइंटों को क्या गरेंगे, मिला देंगे, ठीक है, तो इसकी जो लंबाई होगी, वो कितने होगी, वन सेंटिमेटर होगी, उचाई भी इसकी क्यों होगी, ये सारी कि सारी क्या होंगे, 1 cm, 1 cm, 1 cm, ठीक है, इस तरीके से हो जाएगे, 1 cm होगा ये, ठीक है, आई थिक आपको समझ में आ रही होगी, और इनका सब का छेतरपल क्या होगा, 1 cm square, 1 cm square, ठीक है, जैसे मैंने आपको पहले करके दिखाया था, तो आप बर्गो की शंक्या कितन हो जाएगा, इसका, आंसर, इसका आंसर हो जाएगा, कि, 1 cm, 1 cm square वाले, बर्गो की, बर्गो की संक्या, बर्गो कितना हो जाएगा, सिस्टेंग, ठीक है, अब दोगों, यहाँ पर एक निस्कर्स लिकल के आता है, जब मैंने आपसे 3 cm भुजा वाले बर्गो में, 1 cm square चेतर बर्गो की संक्या की बात करी, तो 9 आया था, अब मैंने 4 cm भुजा वाले बर्ग में, 1 cm square वाले, चेतर र॑ब बर्गो की संक्या की बात करी, तो हमारा लांसर कितना है, 16 क्या है, यह इदि, आपसे बोलता है, कि, चित्र बना कर बर्गो की शंक्या बताइए, तो आप इस त क्या करेंगे जितनी भी भुजा दी है जितनी भी भुजा दी है उसका क्या करेंगे इसक्वार करेंगे जैसे यहाँ पर चार सेंटीमीटर भुजा कितनी दी थी बर्ग की चार सेंटीमीटर ठीक है तो बर्गो की शंख्या क्या जो होगी बर्गो की एक सेंटीमीटर तब एक सेंटी मेरी स्कूर छेठ रफल बाले बरगों की शंख्या बरावब कितनी होगी बुझा की गाथ दो ठीक है यह क्यों χांगी संग्यों हो जाएगी जैसे कि यहां पर चार दिया था तो पुझाने के लिए नहीं बोलेगा question में तब आप डारेक्ट इस तरीके से लिकाल देंगे इस formula से ठीक है बुझा की घात बुझा की घात बुझा की जो side है वो आपको दी होगी ठीक है बुझा की जो लंबाई हो आपको दी होगी और बन सेंटमेटर चेतरपल वाले संख्या आपको समझ में आया होगा अच्छे से चलिए आगे चलते हैं आगे किस टैक की questions और बन सकते हैं आपके exam में उसके बारे में देखते हैं बाद से related अब अगर मैं आपसे बोलूं question number 3 की बात करूं question number 3 इस तरीके से बन सकता है कि बहें कौन सी संख्या है कौन सी संख्या है जिसकी जिसकी उसी से गुणा करने पर गुणा करने पर जिसकी उसी से गुणा करने पर उड़ांचास प्राप्थ हो ठीक है उड़ांचास प्राप्थ हो जब इस तरीके एक question आपसे पूछे कि बहें conscious हैं क्या जिसकी उसी से गुणा करने पर इसका बर्ड़ांचास प्राप्थ हो तब हम क्या गड़ते हैं solution देख लो तब हम क्या गड़ते हैं इसका बर्गमूल लिका लेंगे या आपको सीधा सीधा पता हो कि यदि हम कि यदि हम 7 में 7 की multiply कर दें तो हमें क्या मिलेगा? 48 मिलेगा तो वो consistent क्या हो जाएगी? वो 7 हो जाएगी यदि आपको पता है तो बना आप क्या करेंगे? सीधा-सीधा इसका method गया है कि आप इसका बर्गमूल लिका लेंगे बर्गमूल कैसे लिकालते हैं? मैंने बोला था इसको हम क्या करेंगे? root में रखेंगे root में रखने के बाद हम इसके क्या गरेंगे? factor करेंगे इसकी factor हम क्या कर सकते हैं? 7 into 7 ठीक है? 2 का pair बन गया बहार निकाल लेंगे तो कितना आगे? 7 answer तो वह कौन सी संक्या है? वह कौन सी संक्या जिसकी उसी से उसी गुणा करने पर 14 प्राथ हो वह 7 है ठीक है? यदि मैं बोल दूँ आप से वह कौन सी संक्या है? जिसकी उसी से गुणा करने पर आपको क्या मिल जाए? 169 मिल जाए ठीक है? वह कुन सी संक्या है जिसकी उशी में गुणा करने पर आपको 169 मिल जाए तो आप क्या करेंगे सीधर सीधर इसका क्या लिखा लेंगे इसको आगूट इसके फैक्टर हम क्या कर सकते है इसके फैक्टर हम कर सकते है 13 into 13 ठीक है दो का पेर बन गया एक बाहर जाएगा ठीक है आंसर 13 ही वह संक्या है जिसमें हम 13 की मल्टिप्लाई कर दें तो हमें के मिलेगा 169 मिल जाएगा इस टैप के अप पिरति बाहर लेंगे ठीक है कुछ भी आँसे बोलेगा आपको इसी तरीके से करना है ठीक है चलिए आगे चलते हैं छलिए नेश्ट कोशन रहीं की बात कर लेते हैं ने इस्ट रुशन होगे आपका रडातमक पूर्णांको का बर्ग ग्यात केजिए ठीक है आपको ये बताना है माइनस 3 माइनस 5 माइनस 7 रडातमक पूर्णांको का बर्ग ग्यात केजिए आपको इनका बर्ग बताना है मैंने आपको बताया था बर्ग का मतलब होता है किशी विशेंग्या का अगर हमें बर्ग निकाल ला हो हम क्या करते हैं घाद 2 करते हैं ठीक है तो जैसे कि अगर हम बानस 3 का बर्ग की बात करें तो हम क्या करेंगे मानस 3 की पावर 2 ठीक है और पावर 2 का मतलब होता है दो बार multiply, minus 3 की multiply दो बार करेंगे, minus minus क्या होता है हमारा, देखो minus गुणा minus होता है हमारा plus यदि में minus गुणा plus की बात करूँ तो हमारा क्या होता है यदि में plus गुणा minus की बात करूँ, तो हमारा क्या होता है यदि में plus गुणा plus की बात करूं तो हमारा क्यों होता plus होता है ठीक है आई तिंग ये बात आपको समझ में आई होगी पता भी होगी कुछ बच्चों को जो 8 साइट से हैं उन्हें साहर न पता हो तो इस तरीके सम करते हैं minus गुणा minus plus minus गुणा plus minus plus गुणा minus minus किलस गोना प्लस प्लस ठीक है इतनी वागा समझ मे आ रहा होगी वैसी धेखो यहाँपे क्या माइनस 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 क्या होता हमारा प्लस होता ठीक हैnon रचे कि दो यह तो Click generates your हमारा हमारा झान ठीक है सब्सक्राइब आगे हमारा नाइन ठीक है वैसे हम मंजा laughed के स्क्वार की बात करें वर्ग की बात करें मानस फाइब का वर्ग क्या हो जाएगा मानस फाइब का घात दो करेंगे और इसको क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं मानस पांच गुणा मानस पांच कितना हो जागा प्लस के 25 पांच पंजे 25 ठीक है वैसे 7 के वर्ग की बा अगर प्लस के और अंचास ठीक है I think आपको यह सब को समझ में आयोगा कि किसी भी संक्या का हमें बर्ग कैसे निकाल रहा है घद्धो कर दे नहीं है उसकी दो बार पर मैं आगे की बात करूं जैसे की मैने आपसे बताया था सुरू में ही कि किसी भी संक्या का वर्ग क्या होता उसके गहाद 2 होती है जैसे मैंने बोला एक्स का वर्ग X का वर्ग क्या होगा X का वर्ग होगा आपका X स्कार ठीक है यदि मैं आपसे बोलू कि माइनस 2 का वर्ग माइनस 2 का वर्ग क्या होगा आपका माइनस 2 की पावर 2 और 2 की पावर 2 करेंगे तो कितना आपका माइनस 2 गुणा 2 एक कोस्टू 4 positive क्या आएगा 4 आएगा ठीक है वैसी मैं अगर 2 के बर्ग की बात करूं 2 का बर्ग 2 के बर्ग की बात करूं तो कितना आएगा minus 2 का sorry 2 का क्या गरने square 2 गुणा 2 equals to 4 ठीक है यहां से आपको दिखाये दिया होगा कि minus 2 का हमने वर्ग निकाला तो हमें 4 मिला और plus 2 का बर्ग में लिकाला तो हमें क्या मिला चार मिला ठीक है इसका मतलब यहां से एक niscus निकल के आया कि यदि हम negative नंबर का बर्ग करें तब भी हमें positive मिलेगा और यधी हम positive number का बर्ग गरे, तब भी हमें positive मिलेगा, मतलब क्या है कि बर्ग जो होता है, वो किसी भी संख्या क्यों हूँ, चाहे negative हो या positive संख्या हो आपकी, हमेशा बर्ग क्या होता है, positive होता है, लेकिन बर्ग मूल, देखो अगर 4 का बर्ग मूल लिका लें, यहाँ पे ब जो बर्गमूल होगा वो कितना होगा माइनस दो होगा ठीक है और यहाँ पर अगर मैं बर्गमूल की बात करूँ तो चार का यहाँ पर क्या होगा बर्गमूल कितना होगा पिलस के दो ठीक है यहाँ पर निगेटिव है यहाँ पर पोजिटिव है इसका मतलब क्या है यहां से एक निस्कर्स और निकल के आता है कि बर्ग मूल जो होता वो पोजिटिव और निगेटिव दोनों होता है लेकिन बर्ग जो होता वो हमेशा क्या हो जाता तो पोजिटिव होता है वो चाहे निगेटिव नंबर का बर्ग हो या पोजिटिव नंब माइनस 5 का अगर हम बर्ग करें माइनस 5 का वर्ग करें तो कितना आएगा माइनस 5 गुणा माइनस 5 कितना आएगा 25 पिलस के 25 आएगा यदि हम 5 का वर्ग करें 5 का वर्ग करें तो 5 का वर्ग कितना आएगा 5 गुणा 5 मतलब 25 ठीक है अब यहाँ पर 25 का बर्गमूल देखें हम बर्गमूल क्या होगा माइनस के 5 होगा ठीक है और यहाँ पर देखें तो यहाँ पर 25 का बर्गमूल क्या आएगा हमारा पिलस के 5 आएगा ठीक है इसका मतलब क्या है कि निगेटिव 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 नि टेलिग्राम चैनल पर उसकी प्रक्टिस कीजिए अच्छे से ठीक है चलिए यह दी नोट करके लिख लिजिए इन सभी को नोट करके लिखेंगे नोट नंबर एक नोट नंबर एक है आपका कि सुन्य उतर पूरांको का वर्ग हमेशा हमेशा धनात्मक पूरांक या या प्राकृतिक शंक्या होता है ठीक है यह वही बात है कि किसी भी शंक्या का चाहिए शंक्या हमारी निगेट हो या पोजिटिव हो उसका वर्ग क्या होता हमेशा वो धनात्मक होता है या कोई प्राकृतिक संक्या होता है प्राकृतिक संक्या क्या होती है एक दो तीन चार पाट छे ठीक है सबसे पहली क्लास में आपको बताया था ठीक है इतनी बार समझ में आ रही होगी ठीक चलिए न नट नमबर दूसरा है आपका Noot नमबर दूसरा है कि Varg पूर्णांको अ बर्गोंदांको का VARGमूल अ बर्ग passiert अ में धनात्मक एवं रिडात्मक दोनों होता है ठीक है जैसे यदि मैं 25 का बर्मूल की बात करूँ तो 25 का बर्मूल जो होगा वो पिलस माइनस क्यों होगा 5 होगा ठीक है धनात्मक भी होगा और क्या होगा पोजिटिव होगा अगर मैं उड़नचास के बर्मूल की बात करूँ तो उड़नचास का बर्मूल आपको क्या मिलेगा पिलस माइनस सेवन ठीक है जैसे मैंने आपको अभी करके दिखाया था ठीक है इतनी बात समझ में आ रही होगी चलिए नोड नमर थर्ड है आपका नोड नमर थर्ड है कि सुनिय का बर्मूल हमेशा सुनिय तथा बर्मूल भी हमेशा सुनिय ही होता है ठीक है सुननेगा बर्ग मूल लिका लो या बर्ग लिका लो हमेशे क्या मिलेगा सुनने मिलेगा ठीक है इतनी बाद समझ में आ रही होगी राइट डान कर लिए अच्छे से इसको ठीक है चलिए मिटा देता हूं इसको आगे चलते हैं आगे है आपका परी में शंक्याओ का वर्ग जैसे मैंने आप से बोला कि 4 बटे 5 का वर्ग बताईए क्योप के रूप में होती है ठीक और जहां पर क्या होता है क्योट क्योट के रूप में लिखे जाती है Q is equal to 0 होता है Q कभी भी 0 नहीं होगा और P और Q दोनों क्या होती है पूलांक होती है तो 4 बटे 5 क्या है परिमेशन क्या है अगर इसके बर्ग की बात करें तो हम क्या करेंगे 4 बटे 5 का बर्ग करेंगे जैसे किसी नमबर का बर्ग करते हैं वैसे हमें परिमेशन क्या का बर्ग करना है तो इसको क्या है लगने 4 बटे 5 बुणा 4 बटे 5 4.16 बटे 25 अंसर ठीक है इस तरीके से कर लेंगे यदि मैं किसी और नमबर की बात करूँ जैसे मैंने आपसे बोला कि मैनस के 3 अपून 7 का बर्ग बताईए तो क्या होगा का बर्ग ठीक है इसका बर्ग बताने के लिए बोला मैंने तो आप बोलेंगे कि मैनस के 3 अपून 7 का बर्ग लिखाने के लिए घाद दो करेंगे विच इंप्लाइस को हमके लिखेंगे मानस के 3 अपॉन 7 गुणा मानस के 3 अपॉन 7 ठीक है मानस मानस क्यों होगा पिलस होगा मैंने अभी आपको बताया था तो कितना हैगा 3 3 9 7 7 4 9 ठीक है ठीक है आपको समझ में आ रहा होगा तो आप परीमिशंक्याओ का भी बर्ग निकाल लेंगे आशानी से ठीक है यहां परीमिशंक्याओ के लिए भी वही नियम फोलो करता है कि यदि कोई शंक्या परीमिशंक्या पोजिटिव हो या निगेटिव हो बर्ग हमेशा क्या आएगा पोजिटिव आएगा लेकिन बर्गमोल निगेटिव और पोजेटिव दोनों होगा ठीक है इतनी बात समझ में आ रही है चलिए आगे चलते हैं अब मैं आपको होमबर्क दे रहा हूं थोड़ा सा याद करने का लिखने का कुछ नहीं है वस आपको सिर्फ याद याद करना है क्या होमबर्क है की होमबर्क ये है एक से लेकर बीज तक की संख्याओ के बर्ग ठीक है एक से लेकर 20 तक की संक्याओ के अगर बर्ग की बात करें हम और बर्गमूल की बात करें बर्ग तथा बर्गमूल ठीक है तो लिख लीजिए बस आपको याद करने हैं अगर आपको याद है तो अच्छी बात है नहीं याद है जिनके वो याद कर लें ठीक है यहाँ मैं लिख देता हूँ बर्ग मूल और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बर्ग ठीक है यह मैंने लाइन खीज दी जैसे मैंन भी वर्ग बन होगा और बर्गमूल भी क्या होगा बन होगा दो बर्गमूल है किसका चार का यह इसा समझ लिए दो का जो बर्ग होगा वो कितना होगा चार होगा ठीक है वैसे तीन का कितना होगा नो चार का सोला पांच का पच्चिस छे का च्छतिस साथ का उड़न चाज आठ का चोंसट ठीक है नो का एक्यासी और दस का आपका सो ठीक है इतनी बास समझ में आ रही होगी चलिए आगे के मैं इधर लिख देता हूँ वैसे ही ल रगमूल और बार्व ठीक है 11 का कितना होगा 121 स्थ AN टाउल्ब का बन कितना होगा 144 ठीक है 13 का कितना होगा 169 सिश्टीन ports About Concao liegen a key ठीक है, 17 का कितना होगा, 299 होगा, 18 का कितना होगा, 324, 19 का कितना होगा, 361, 20 का कितना होगा, 400, ठीक है, यह आपको याद करने हैं, बस 20 तक याद करने, ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है, लिख लीजिए इनको, यह इसके लिए सोट ले लीजिए, चल लेंगे जिनके याद वो तो अच्छी बात है ठीक है वो अच्छे बच्चे हैं अच्छे बच्चे वो भी जिनके याद नहीं है वो आठ साइट के हो सकते हैं वो अपने विश्य में सही होंगे ठीक है तो सभी बच्चे अच्छे हैं चलिए अगर हम बात करें घन तथा घनमूल अभी मैं घन घनमूल के बारे में पढ़ा नहीं रहा हूँ सिर्फ मैं बता रहा हूँ कि आपको याद क्या करना घन और घनमूल कितने नंबर तक आपको याद करने ने उसके बारे में बता रहा हूँ अभी हम बर्क और बर्ग-मूल पढ़ेंगें कि आप्धायणा के बारे में तो घन इधर में लिख देता है 8 होता है घंका मतलब होता है घात 3 ठीक है थी का कितना होता है 27 होता है 4 का कितना होता है 446 चोका 64 होता है और 5 का कितना होता है 25 25 125 होता है 6 का कितना होता है 216 होता है 7 का कितना होता है आपका 7 का होता है आपका 529 8 का कितना होता है आपका अट्टूमटिव 64, 7 का होता है आपका 343, ठीक है, 343, 8 का होता है आपका 512, 9 का होता है आपका 729, और 10 का होता है आपका 1000, ठीक है, ये आपको याद रखने है, एक का एक, तो का आठ, तीन का सत्ताई, चार का चोफर्ट, माच का पच्चिस, छेक का 216, साथ का 343, 8 का 512, 9 का 729, ये 10 का 1000, एक से लेकर दस तक आपके घनियाद रखने हैं, ठीक है, ठीक है दोस्तों, आपको 10 तक घनियाद रखने हैं, और 20 तक आपको वर्ग याद रखने ठीक है, बर्ग और बर्मूल, घन और घनमूल आपको इतने याद रखने हैं, इस से ज़्याद आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, I think आपको क्लास आज की अच्छी लगी होगी, और मज़ा भी आया होगा, यदि आपको क्लास अच्छी लगी है तो क्लास को लाइक करना न भूले, वीडियो को अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा से शेयर कर दें, ठीक है, और यदि आप हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, चलिए मिलता हो अगली वीडियो में, इसी उस्सा और उमंग के साथ, तब तक के लि झाल